हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का Tech.R p m के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग आईटीआई मैकेनिकल के तहत पूछे गए विभिन्न प्रश्नों को देखेंगे, जो विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन है या फिर पूछे जाने की संभावना है, जैसे assistant loco pilot, ordnance factory, NTPC, Delhi metro, LMRC, UPRVUNL, HAL, boring technician, ISRO and other Technician Exam में पूछे जाने की संभावना है। दोस्तों, यह Practice Set 24 है। अगर दोस्तों इससे के पहले कि आप लोग वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप देख सकते हैं। दोस्तों, चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करते हैं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं Practice Set 24। Question number 1 है, प्लग टैप को डैश के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर ए है taper tap, option number B है बॉटमिंग टैप, ऑप्शन सी है इंटरमीडिएट टैप, या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर जो 1 का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा option number B, tape, plug tap को बॉटमिंग टैप के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों अगर टेप की बात किया जाए तो टेप दोस्तों तीन प्रकार के होता है। इसमें पहला टेप होता है वो दोस्तों हो जाता है टेपर टैप पहला, और दूसरा हो जाता है दोस्तों इंटरमीडिएट टैप, और तीसरा जो टेप हो जाता है दोस्तों वह बॉटमिंग टेप हो जाता है। ये पहला, या दूसरा और यह तीसरा। और दोस्तों बॉटमिंग, बॉटमिंग टेप को ही दोस्तों प्लग टेप के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों अगर इसकी पहचान करने के लिए जो फर्स्ट वाला टेपर टेप होता है उसमें चार फोर डिग्री थ्रेड का जो एंगल होता है वो 4 डिग्री पे ग्राइंड रहता है, और सेकेंड वाला जो है दोस्तों इंटरमीडिएट टैप उसका 10 डिग्री पे रहता है, और जो थर्ड वाला रहता है दोस्तों इसका 20 डिग्री पे टेपर थ्रेड को टेपर किया रहता है, इसको पहचान के लिए और अच्छे से कटिंग, थ्रेड कटिंग करने के लिए। और दोस्तों यह हाई कार्बन स्टील या फिर high speed steel cast iron का बना, कास्ट स्टील का बना होता है दोस्तों यह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा option number B, plug tape को बॉटमिंग टेप के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2, घड़ी साज द्वारा छोटे पुर्जे पकड़ने के लिए कौन सी वाइस काम आती है? ऑप्शन ए है पिन वाइस, ऑप्शन बी है पाइप वाइस, ऑप्शन सी है हैंड वाइस, या फिर ऑप्शन नंबर डी है batch vice. Question number two का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा option number A pin vice प्रयोग किया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, क्रैंकशाफ्ट निम्नलिखित धातु का बनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए है stainless steel, option number B है एल्यूमिनियम, ऑप्शन नंबर सी है कास्ट स्टील, या फिर ऑप्शन नंबर डी है forge steel. Question number three का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा option number D forge steel. Next question है क्वेश्चन नंबर फोर, अगले पहिए की फिटिंग में कुछ कोण दिए जाते हैं, यह कहलाता है। ऑप्शन ए है हील फिटिंग, ऑप्शन बी है व्हील अलाइनमेंट, ऑप्शन सी है सेल्फ अलाइनमेंट, या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर जो फोर का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा option number B wheel alignment. Next question है दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव, बुरादे से ढकी हुई बर्फ जल्दी से क्यों नहीं पिघलती? बुरादे से ढकी हुई बर्फ जल्दी से क्यों नहीं पिघलती? ऑप्शन ए है बुरादा हवा को बर्फ तक नहीं जाने देता, ऑप्शन बी है बुरादा पानी को सोख लेता है, ऑप्शन नंबर सी है बुरादा उष्मा का चालक कुचालक होता है, या फिर ऑप्शन नंबर डी है बुरादा उष्मा का सुचालक होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बुरादा उष्मा का कुचालक होता है, इसलिए बुरादे ढकी हुई बर्फ जल्दी से नहीं पिघलती। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स, एग्जॉस्ट प्रणाली एग्जॉस्ट प्रणाली में लगाया गया एक उत्प्रेरक की परिवर्तक है। ऑप्शन ए है एग्जॉस्ट प्रणाली जो लगाया जाता है इसका मुख्य कार्य क्या है दोस्तों? तो ऑप्शन ए है एग्जॉस्ट को सीओ एग्जॉस्ट के सी ओ टू को सी ओ को काम करता है, ऑप्शन कम करता है दोस्तों। ऑप्शन नंबर बी है शोर को कम करता है, ऑप्शन सी है ईंधन क्षमता को सुधारता है, या फिर ऑप्शन नंबर डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। दोस्तों एग्जॉस्ट प्रणाली कार्बन डाइऑक्साइड को कम करता है दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, स्तंभों का मिलान करें, यानी कि लिस्ट वन से लिस्ट टू को मिलाना है दोस्तों। इसमें लिस्ट वन में क्लास ए की फायर दिया हुआ है और इसको मिलाना है दोस्तों। क्लास ए का दोस्तों लकड़ी में, तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू का, ये ए का दूसरा मैच कर रहा है दोस्तों, यानी कि क्लास ए की आग लकड़ी द्वारा लगती है और क्लास बी की जो आग है दोस्तों वह दोस्तों क्लास बी ज्वलनशील द्रव से लगती है, यानी कि क्लास बी चार नंबर। और जो क्लास सी का आग है दोस्तों वह गैस द्वारा लगती है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी का क्लास सी का वह गैस द्वारा। और जो क्लास डी की आग है दोस्तों वह दोस्तों यह धातु द्वारा लगती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए का दूसरा, बी का चौथा, सी का पहला और डी का तीसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट, प्रिक पंच का पॉइंट ग्राइंड होता है। ऑप्शन ए है थर्टी डिग्री, ऑप्शन बी है forty five degree, option C है सिक्सटी डिग्री या फिर ऑप्शन नंबर डी है नाइन्टी डिग्री। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा option number A, prick punch का पॉइंट थर्टी डिग्री होता है। और दोस्तों इसका पंच का धातु की बात किया जाए तो यह हाई कार्बन स्टील से पंच बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों question number nine, oxy acetylene flame cutting के दौरान धातु कट जाती है क्यों? ऑप्शन नंबर ए है धातु की वाष्पन के कारण, ऑप्शन बी है धातु के जलने के कारण, ऑप्शन सी है समानयन प्रकरण के कारण या फिर ऑप्शन नंबर डी है गहन ऑक्सीजन के कारण। क्वेश्चन नंबर जो नाइन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी गहन ऑक्सीकरण के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, high speed steel की अधिकतम कठोरता प्राप्त होती है। हाई स्पीड स्टील की अधिकतम कठोरता प्राप्त होती है। ऑप्शन नंबर ए है निम्न तापमान पर टेम्परिंग द्वारा, ऑप्शन बी है मध्यम तापमान पर टेम्परिंग द्वारा, ऑप्शन नंबर सी है उच्च तापमान पर टेम्परिंग द्वारा, फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर जो दोस्तों टेन का सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C high temperature, उच्च तापमान पर टेम्परिंग के द्वारा। और दोस्तों एच एस एस का जो मतलब ये टूल प्रयोग बनाया जाता है, इसमें टूल के लिए कटिंग टूल बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है हाई स्पीड स्टील का। और इसमें दोस्तों हाई स्पीड स्टील में टंगस्टन, क्रोमियम, वेनेडियम, कार्बन ये सब मिला के हाई स्पीड स्पीड स्टील बनाया जाता है दोस्तों। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर इलेवन, लंबे बेलनाकार जॉब के दूसरे सिरे को लेथ के किस पार्ट द्वारा सपोर्ट किया जाता है? लंबे बेलनाकार जॉब के दूसरे सिरे को लेथ के किस पार्ट द्वारा सपोर्ट किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है tell stock, option number B है हेड स्टॉक, ऑप्शन सी है कैरेज, या फिर ऑप्शन नंबर डी है टूल रेस्ट। तो क्वेश्चन नंबर जो इलेवन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा option number A tail stock. Next question है question number twelve, V bolt का कोण यानी वी बोल्ट का बेल्ट का जो एंगल होता है दोस्तों वह कितना होता है? ऑप्शन नंबर ए है forty degree, option number B है sixty degree, option number C है सेवेंटी फाइव डिग्री, या फिर ऑप्शन नंबर डी है ninety degree. Question number twelve का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A forty degree. दोस्तों बी बेल्ट का जो एंगल होता है वो फोर्टी से फोर्टी फाइव के बीच में होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirteen, M twelve I S O metric metric स्थूल पिच की चूड़ी का पिच कितना है? Option number A one point seven five M M, option B one M M, option C one point five M M, या फिर option number D zero point eight M M. Question number जो थर्टीन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा option number A one point seven five होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारतीय मानक यानी कि प्रणाली के अनुसार एक ड्रिल बिट का nine point five H I S fifty one zero one H S पदनामित है, इसमें संख्या नाइन पॉइंट फाइव का क्या अर्थ होता है? ऑप्शन नंबर ए है rake angle, option number B है ड्रिल बिट की लंबाई, ऑप्शन नंबर सी है स्पिंडल का व्यास, या फिर ऑप्शन नंबर डी है ड्रिल व्यास। अगर दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात किया जाए और इसका जो nine point five H I S fifty one zero one और एच एस का पदनामित किया जाता है दोस्तों, इसमें नाइन पॉइंट फाइव का जो अर्थ होता है दोस्तों वह इसका ड्रिल का व्यास होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा Option number D drill व्यास। अगर दोस्तों इसमें एच की बात किया जाए तो यह दोस्तों एच एक टाइप हो जाता है ड्रिल बीट का। तीन टाइप के दोस्तों ड्रिल बीट होता है, एक एन टाइप यानी कि नॉर्मल, एक हार्ड और एक सॉफ्ट। तीन टाइप के ड्रिल बीट होते हैं। इसमें यह मीडियम साइज का है दोस्तों। और जिसका ये इसका जो हेलिक्स एंगल होता है एज ए नॉर्मल वाले हार्ड वाले का दोस्तों वह 16 से 30 डिग्री तक होता है। और इसमें दोस्तों आई एस जो दिया है वह दोस्तों I S number I S fifty जो दिया, फिफ्टी वन जो दिया है, आई एस फिफ्टी वन जो दिया है वो दोस्तों आई एस नंबर होता है। और इसमें जो जीरो वन जो दिया है, नहीं जो दोस्तों यह I S number five one zero one है। और एच एस यानी कि दोस्तों यह किस पार्ट का, किस पदार्थ का बना हुआ है, तो यह दोस्तों दिया है इस पदार्थ का नाम, तो इसमें आ जाता है एच एस यानी कि हाई स्पीड स्टील। और दोस्तों जो ड्रिल का एंगल होता है वह होता है वन वन एट यानी कि एक सौ अट्ठारह डिग्री। और जो ड्रिल को चेक करने के लिए ड्रिल ग्राइंडिंग गेज जो होता है वह दोस्तों हो जाता है एक सौ इक्कीस डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ढलवा लोहे यानी कि मशीनिंग कास्ट आयरन मशीनिंग के लिए उपयुक्त शीतलक है। ढलवा लोहे का मशीनिंग करते समय इसमें कौन सी शीतलक प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है soluble oil, option number B है केमिकल सोल्यूशन या फिर रसायन विलयन, ऑप्शन नंबर सी है खनिज तेल mineral oil, option number D है नो कूलेंट यानी कि शीतलक कोई प्रयोग नहीं किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसमें कोई शीतलक प्रयोग नहीं किया जाता है दोस्तों ढलवा लोहा में, यह भंगुर होता है इसलिए इसमें शीतलक नहीं प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, आईसी इंजनों में वाल्व व्यवस्था का तरीका क्या होता है? यानी कि आईसी इंजन यानी कि इसमें वाल्व की व्यवस्था कैसी रहती है। कंबक्शन इंजन आईसी का फुल फॉर्म होता है दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए है आई शीर्ष इंजन, ऑप्शन बी है टी शीर्ष इंजन, ऑप्शन सी है एच शीर्ष इंजन या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, इसमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, क्रॉस टाइप यूनिवर्सल ज्वाइंट किस कोण का यानी कि कुछ किस कोण पर सरलता से शक्ति संचालन करता है? ऑप्शन ए है थर्टी डिग्री, ऑप्शन बी है ninety degree, option number C है फोर्टी फाइव डिग्री या फिर ऑप्शन नंबर डी है फिफ्टीन डिग्री। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा option number C forty five degree पे क्रॉस टाइप यूनिवर्सल ज्वाइंट बहुत सरलता से संचालन शक्ति संचालन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट्टीन, अपकेंद्री पंप अपकेंद्रीय पंप केसिंग में द्रव का प्रवाह इम्पेलर मतलब पर होता है, कितने प्रवाह इम्पेलर कितना होता है? ऑप्शन नंबर ए है सीधे रेखीय प्रवाह होता है, ऑप्शन बी है रेडियल फ्लो होता है या फिर आरी प्रवाह, ऑप्शन नंबर सी है स्वतंत्र भंवर प्रवाह होता है या फिर ऑप्शन नंबर डी है बलपूर्वक या फिर बलपूर्ण प्रवाह होता है फोर्स्ड। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी स्वतंत्र प्रवाह रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, ट्रोवेल को trowel is use for, trowel को किस लिए उपयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है पीकिंग मार्टर लगाने के लिए, ऑप्शन बी क्यूरिंग के लिए, ऑप्शन नंबर डी डिगिंग के लिए या फिर option number D washing washing के लिए। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा option number A picking mortar लगाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, यदि कार्यस्थल पर बिजली जाने से अंधेरा हो जाए तो क्या करना चाहिए? ऑप्शन नंबर ए भगदड़ नहीं मचाना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी वैकल्पिक रोशनी का प्रबंध करें, ऑप्शन नंबर सी बाहर निकलना है तो सीढ़ियों का प्रयोग करें। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा उपयुक्त सभी, इन सभी उपायों का प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों question number twenty one, single point cutting tool निम्नलिखित अंग में क्रेटर वियर होता है। सिंगल पॉइंट कटिंग टूल के निम्नलिखित अंग में क्रेटर वियर होता है। ऑप्शन नंबर ए है फ्लैट में, ऑप्शन बी है साइड में, ऑप्शन नंबर सी है रैक में या फिर ऑप्शन नंबर डी है टिप में। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फ्लैंक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty two, gas welder में सामान्यतः प्रयुक्त लौह है। ऑप्शन ए है उदासीन, ऑप्शन बी है ऑक्सीकारक, ऑप्शन नंबर सी है कार्बुर कार्बोराइजिंग या फिर ऑप्शन नंबर डी है ये सभी। तो ऑप्शन नंबर जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सभी, यानी कि ये सभी उदासीन, ऑक्सीकारक और कार्बोराइजिंग तीन तीन होता है दोस्तों। अगर इसका तीनों का टेम्परेचर की बात किया जाए दोस्तों इसका दोस्तों टेम्परेचर होता है इकतीस सौ डिग्री सेल्सियस। और नाइट्राइडिंग का दोस्तों उदासीन का होता है बत्तीस सौ डिग्री सेल्सियस। और ऑक्स ऑक्सीडाइजिंग का होता है दोस्तों तैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी, ये सभी तीनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्न में से कौन सी सामग्री एक लौह चुंबकीय सामग्री नहीं है? ऑप्शन ए है आयरन यानी कि लोहा, ऑप्शन बी है निकल, ऑप्शन सी है जस्ता, या फिर ऑप्शन नंबर डी है कोबाल्ट। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जस्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty four, plane turning में चिप्स फॉर्मेशन को रोकने के लिए, प्लेन टर्निंग में चिप्स फॉर्मेशन को रोकने के लिए निम्न में से टूल का कोण होना चाहिए। Option A side clearance angle, option B front clearance angle, option C approach कोण, या फिर option number D top rack कोण। तो क्वेश्चन नंबर, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा option number D top rack कोण होना चाहिए चिप्स फॉर्मेशन को रोकने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty five, jockey pulley का दूसरा नाम होता है। ऑप्शन नंबर ए है लूज पुल्ली, ऑप्शन बी है फास्ट पुल्ली, ऑप्शन नंबर सी है आइडलर पुल्ली, या फिर ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है दोस्तों वह है option number C idler pulley. दोस्तों अगर जॉकी पुल्ली जो होता है वह बड़ी पुल्ली के व्यास का तीन गुना, मतलब जो बड़ी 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 पुल्ली रहती है जॉकी पुल्ली के साथ, तो बड़ी पुल्ली के जितना व्यास होता है उसके व्यास का तीन गुनी दूरी पे जॉकी पुल्ली लगाया जा, जाता है दोस्तों। और तथा यह दोस्तों दोनों पुलियों का जो जॉकी पुली और मेन पुल्ली का जो व्यास में अंतर होता है वो छः अनुपाते छः अनुपाते एक का होता है। यानी कि एक अगर दस एम एम जॉकी पुली है तो साठ एम एम मेन पुली रहता है दोस्तों, छः अनुपाते एक का अंतर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, किस धातु की छेद में चूड़ियाँ काटने के लिए निम्नलिखित में से किसी धातु के छेद में छेद बनाने के चूड़ियाँ काटने के लिए निम्नलिखित में से किस यंत्र का प्रयोग या उपयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है बोरिंग टूल, ऑप्शन डी है बी है ड्रिल, ऑप्शन नंबर सी है टैप, या फिर ऑप्शन नंबर डी है रीमर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा टैप। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगर टैप की बात किया जाए दोस्तों तो टैप दोस्तों तीन प्रकार के होते हैं। इसमें एक होता है टेपर टैप, और दोस्तों दूसरा होता है इंटरमीडिएट टैप, और तीसरा होता है बॉटमिंग टैप, जैसा कि क्वेश्चन नंबर वन में आपको बताया था। तो इसमें जो पहचानने के लिए दोस्तों इसमें या तो टैप में रिंग बना होता है, और फर्स्ट वाले में एक रिंग बना होता है, सेकंड वाले में दो रिंग बना होता है, और थर्ड वाले में तीन रिंग बना होता है दोस्तों, यह पहचान करने के लिए। और इसको दोस्तों टेपर किया रहता है, फर्स्ट वाले टेप को फोर डिग्री पे इसका जो थ्रेड होता है उसको टेपर किया रहता है, फर्स्ट वाले को चार डिग्री पे, और दोस्तों दूसरे वाले को दस डिग्री पे, और तीसरे वाले को दोस्तों बीस डिग्री पे टेपर किया रहता है। और दोस्तों यह कास्ट स्टील या हाई कार्बन स्टील का बनाया जाता है टेप। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों question number twenty seven, number size में सबसे छोटा ड्रिल होता है। नंबर साइज में सबसे छोटा ड्रिल होता है। ऑप्शन नंबर ए है जीरो, ऑप्शन नंबर बी है वन, ऑप्शन नंबर सी है अस्सी, या फिर ऑप्शन नंबर डी है नब्बे। तो क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी सेवन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अस्सी। नंबर साइज में सबसे छोटा ड्रिल अस्सी नंबर का होता है दोस्तों। जो दोस्तों अगर अस्सी नंबर की बात किया जाए और एक नंबर, तो अस्सी नंबर जो सबसे छोटा है और एक नंबर सबसे बड़ा होता है दोस्तों। और जिसका अस्सी नंबर का जो साइज होता है दोस्तों वह zero point three five M M का होता है। और दोस्तों अगर एक नंबर की बात किया जाए तो दोस्तों एक नंबर का हो जाता है five point seven nine one M M का एक नंबर का साइज होता है, और अस्सी नंबर का point five M M, point three five M M होता है। और दोस्तों इसको निर्दिष्ट करने के लिए लेटर साइज भी एक ड्रिल का लेटर साइज भी दिया रहता है, जो दोस्तों ए ए होता है और ए से लेकर जेड तक दिया रहता है। और जो इसमें सबसे छोटा जो होता है दोस्तों ए छोटा होता है, जिसका साइज दोस्तों five point nine four four M M होता है, और जो जेड का होता है वो सबसे बड़ा रहता है, यानी कि ले, लेटर साइज में सबसे छोटा ए होता है और सबसे बड़ा जेड होता है। तो जो ए का होता है five point nine four four होता है, और जेड का जो साइज होता है दोस्तों वह ten point four nine zero होता है, एम एम में है दोस्तों यह मान।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, किसी द्रव की तरलता का स्तर निम्नलिखित लुब्रिकेंट में से किसकी विशेषता है? ऑप्शन नंबर ए तैलीयता, option B flash point, option number C pour point या फिर ऑप्शन नंबर डी श्यानता। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी श्यानता। किसी द्रव में तरलता का स्तर निम्नलिखित लुब्रिकेंट में से किसकी विशेषता है? तो दोस्तों यह तरल श्यानता की विशिष्टता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित कारणों से क्रैंकशाफ्ट फ्लाईव्हील से जुड़ा रहता है। निम्नलिखित कारणों से क्रैंकशाफ्ट फ्लाईव्हील से जुड़ा रहता है। ऑप्शन नंबर ए है इंजन में कंपन को कम करते हैं टूट फूट से बचने के लिए। ऑप्शन नंबर बी है क्रैंकशाफ्ट में भार को बढ़ाने के लिए। ऑप्शन नंबर सी है क्रैंकशाफ्ट को संतुलित रखने के लिए, या फिर ऑप्शन नंबर डी है इंजन की गति में उतार चढ़ाव को कम करने के लिए। तो क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी नाइन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इंजन की गति को उतार चढ़ाव को कम करने के लिए फ्लाईव्हील लगाया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, जब कोई ऑटोमोबाइल, मोटर गाड़ी या रेलगाड़ी जुड़ती है या जुड़ती नहीं दोस्तों मुड़ती है तो क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए बाहर के पहिए की अपेक्षा भीतरी पहिए अधिक दूरी तक तय करते हैं, यानी बाहर के पहिए की अपेक्षा भीतरी पहिए की दूरी अधिक तय करते हैं, ये नहीं होगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर बी भीतरी पहिए की अपेक्षा बाहरी पहिए अधिक दूरी तय करते हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भीतरी पहिए की अपेक्षा बाहरी पहिए अधिक दूरी तय करते हैं, यह ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों question number thirty one, driving gear का पिच व्यास, ड्राइविंग गियर का पिच व्यास दिया है दोस्तों सौ एम एम तथा इसकी स्पीड दी हुई है पचास राउंड प्रति मिनट यानी कि आर पी एम। यदि ड्रिवन पिनियन का पिच व्यास पच्चीस एम एम है तो उसका स्पीड क्या होगा दोस्तों? तो इसमें दोस्तों यह फार्मूला अपन लगाया जाता है डायमीटर, यानी कि डायमीटर पहले का डायमीटर गुणे दूसरे का आरपीएम, यानी कि दूसरे का आरपीएम स्पीड बराबर दूसरे का डायमीटर गुणे दूसरे का आरपीएम। और इसी को दोस्तों सॉल्व कर देंगे तो इसे पहले का डायमीटर सौ एम एम है गुणे स्पीड अपॉन दूसरे का व्यास से भाग दे देंगे, यानी कि पच्चीस से, तो पच्चीस दूना पचास आ सौ इंटू दो सौ, तो दोस्तों दो सौ आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दो सौ R P M. Next question है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, आंतरिक अंतःपुच्छ के टेपर को इनमें से किसकी सहायता से मापा जाता है? साइन बार, ऑप्शन बी है संयोजक सेट, ऑप्शन सी है स्लिप गेज और मानक बीनाओं बीमाओं की गेंदों से, या फिर ऑप्शन नंबर डी है डायल गेज से। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा option number C slip gauge और मानक बीमाओं की गेंदों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty three, plug gauge का प्रयोग होता है। ऑप्शन नंबर ए है कार्य टुकड़ों की व्यास मापने में, ऑप्शन नंबर बी है कार्य टुकड़ों में छिद्र का व्यास मापने में, ऑप्शन नंबर सी है कार्य टुकड़ों के छिद्र का व्यास जांचने के लिए, या फिर ऑप्शन नंबर डी है कार्य टुकड़ों की लंबाई जांच करने के लिए। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कार्य टुकड़ों में छिद्र का व्यास जांचने के लिए प्लग गेज का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, वेल्डिंग कार्य में किस मोटाई की प्लेट पर लैप ज्वाइंट प्रयुक्त किए जाते हैं? वेल्डिंग कार्य में किस मोटाई की प्लेट पर लैप ज्वाइंट प्रयोग किए जाते हैं दोस्तों? ऑप्शन ए है तीन एम एम से कम पे, ऑप्शन बी है पाँच एम एम से दस M M, option number C है दस एम एम से बीस एम एम, या फिर ऑप्शन नंबर डी है पच्चीस एम एम से ऊपर। तो क्वेश्चन नंबर जो थर्टी फोर का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तीन एम एम से कम पे दोस्तों लैप ज्वाइंट प्रयोग किया जाता है दोस्तों। और वेल्डिंग ज्वाइंट की बात किया जाए दोस्तों तो तीन प्रकार के ज्वाइंट होते हैं, तीन प्रकार के नहीं दोस्तों, जनरली पांच प्रकार के ज्वाइंट होते हैं, जिसमें पहला हो जाता है बट ज्वाइंट, दूसरा हो जाता है लैप ज्वाइंट, तीसरा हो जाता है दोस्तों टी ज्वाइंट, और तीसरा चौथा जो हो जाता है दोस्तों एज यानी कॉर्नर ज्वाइंट, और एज मतलब साइड हो जाता है दोस्तों, और जो पांचवा हो जाता है वह कॉर्नर ज्वाइंट हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए तीन एम एम से कम पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एल्युमिनियम का अयस्क निम्न में से होता है। एल्युमिनियम का अयस्क निम्न में से कौन है? ऑप्शन ए है कैलेमिन, ऑप्शन बी है बॉक्साइट, ऑप्शन नंबर सी है tip stone, option number D है haematite. Question number thirty five का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा option number B bauxite. Aluminium का अयस्क बॉक्साइट है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, लेथ पर एक अनियमित आकार की कास्टिंग को मशीन में लगाने के लिए इसे पकड़ा जाता है। ऑप्शन नंबर ए है कॉलेट चक से, ऑप्शन बी है चुंबकीय चक से, ऑप्शन सी है थ्री जा चौक या तीन जा बड़ा चक से, ऑप्शन नंबर डी है फोर जा चक से। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी फोर जा चक का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, निम्न में से किस गियर के दांते धुरी के साथ तिरछे होते हैं? निम्न में से किस गियर के दांते धुरी के साथ तिरछे होते हैं? ऑप्शन नंबर ए है एस्पर गियर, ऑप्शन बी है वेबल गियर, ऑप्शन सी है हेलिकल गियर या फिर ऑप्शन नंबर डी है वर्म गियर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा option number C helical gear. और दोस्तों स्पर गियर की बात किया जाए तो दोस्तों इसके दांते उसकी अक्ष के समांतर होते हैं। और बेबल गियर की अगर दोस्तों बात किया जाए तो गियर के जो फेस का तिरछा बनाया जाता है उसके साथ सीधे स्पायरल या हेलिकल कट कर सकते हैं। और हेलिकल गियर के दांते दोस्तों उसकी अक्ष के एक कोण पे बनाए जाते हैं। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C helical gear. Next question है question number thirty eight, screw thread का प्रयोग निम्न में से किसके लिए नहीं किया जाता? ऑप्शन नंबर ए है ऊंचाई उठाने के लिए, हाइट बढ़ाने के लिए। ऑप्शन नंबर बी है गति परिवर्तन करने के लिए। ऑप्शन नंबर सी है पार्टों को अस्थायी रूप से जोड़ने के लिए, या फिर ऑप्शन नंबर डी है सूक्ष्म माप लेने के लिए जैसे कि माइक्रोमीटर में। तो क्वेश्चन नंबर जो थर्टी एट का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पार्टों को अस्थायी रूप से जोड़ने के लिए इसका प्रयोग नहीं किया जाता है। दोस्तों इसमें पूछा है कि उन किसमें नहीं किया जाता है, तो ऑप्शन ए में किया जाता है, बी में किया जाता है और सी के लिए भी किया जाता है, लेकिन पार्टों को अस्थायी रूप से जोड़ने के लिए नहीं किया जाता। पार्टों को अस्थायी रूप से दोस्तों जोड़ने के लिए वेल्डिंग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty nine, drill hole को कुछ गहराई तक बड़ा करने हेतु कौन सा ड्रिल प्रयोग किया जाता है? ड्रिल होल को कुछ गहराई तक बड़ा करने हेतु किस ड्रिल का कौन सा ड्रिल प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है counter boring drill, option B है central drill, centre drill, option C है सीकिंग, या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A counter boring drill. दोस्तों काउंटर बोरिंग ड्रिल का दोस्तों प्रयोग किया जाता है गहराई तक बड़ा करने के लिए, कुछ कुछ होल को और गहराई तक बड़ा करने के लिए काउंटर बोरिंग ड्रिल का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। और दोस्तों काउंटर बोरिंग का जो प्रयोग एलन बोल्ट लगाने के लिए जब प्रयोग किया जाता है जिसमें उसी में काउंटर बोरिंग ड्रिल से ड्रिल किया जाता है। और दोस्तों इस ड्रिल का जो छोटा साइज द्वारा बनाया गया होल रहता है उसको साइज में बड़ा करता है, अर्थात जो छोटा साइज के बड़े साइज के लिए पायलट का, छोटे वाले साइज के लिए बड़े पायलट, बड़े साइज के बनाने के लिए पायलट का कार्य करता है दोस्तों काउंटर बोरिंग ड्रिल। तो इस क्वेश्चन का जवाब सही हो जाएगा option number A counter boring drill. Next question है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, बाल बियरिंग में घर्षण कम होने के कारण है। ऑप्शन नंबर ए है ग्रीस, ऑप्शन नंबर बी है संपर्क क्षेत्र कम होना, ऑप्शन सी है बियरिंग धातु, ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, संपर्क क्षेत्र कम होने के कारण इसमें घर्षण कम होता है दोस्तों। और रोलर बियरिंग दोस्तों संपर्क क्षेत्र रोलर बियरिंग में बाल बियरिंग की अपेक्षा संपर्क क्षेत्र बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए उसमें थोड़ा घर्षण करता है, बट बियरिंग बाल बियरिंग में घर्षण कम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, किसी फोर स्ट्रोक इंजन में एक डीजल इंजेक्शन में इंजन के एक साइकिल में कितने चक्कर लगाता है? ऑप्शन नंबर ए है आधा चक्कर, ऑप्शन बी है चार चक्कर, ऑप्शन सी है एक, या फिर ऑप्शन नंबर डी है दो चक्कर। तो क्वेश्चन नंबर जो फोर्टी वन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दो राउंड, यानी कि किसी फोर स्ट्रोक इंजन में एक डीजल इंजेक्शन में इंजन एक साइकिल में कितने चक्कर लगाता है तो वह दो राउंड लगाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लुब्रिकेंट ऑयल में कार्बन होने का कारण है। लुब्रिकेंट ऑयल में कार्बन होने का कारण है। ऑप्शन नंबर ए है धूल कणों का मिश्रित होना, ऑप्शन बी है लौ ऑयल का विखंडन, ऑप्शन सी है वायुमंडल के साथ इसकी अभिक्रिया, या फिर ऑप्शन नंबर डी है जली हुई गैसों के साथ लुब्रिकेंट ऑयल का मिश्रण होना। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों और वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जली हुई गैसों के साथ लुब्रिकेंट ऑयल का मिश्रित होना, यह कार्बन होने का कारण हो जाता है दोस्तों लुब्रिकेंट ऑयल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, एक पेच मापी की पिच एक एम एम है तथा उसके गोली पैमाने पर सौ खाने हैं, पेच मापी का अल्पतमांक क्या होगा? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C zero point zero one M M. Next question है दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, एक नैनोमीटर बराबर है। ऑप्शन ए है ten to the power minus nine metre, option B है ten to the power minus six metre, option C है ten to power minus ten metre, या फिर ऑप्शन नंबर डी है ten to the power ten minus three metre. इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा option number A ten to the power minus nine metre एक नैनोमीटर के बराबर होता है दोस्तों। और ten to the power three का अगर बात किया जाए दोस्तों, ten to the power three का, तो दोस्तों यह मिलीमीटर होता है। और ten to the power minus सिक्स का अगर बात किया जाए तो दोस्तों यह माइक्रोमीटर हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वह है दोस्तों option number A, ten to the power minus nine metre nanometre के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा स्लिप गेज सामान्य कार्यशाला के प्रयोजन के लिए उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए है ग्रेड जीरो, ऑप्शन बी है ग्रेड फर्स्ट, ऑप्शन सी है ग्रेड डबल जीरो या फिर ऑप्शन नंबर डी है ग्रेड सेकेंड। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, grade second का प्रयोग किया जाता है। यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा स्लिप गेज सामान्य कार्यशाला के प्रयोजन के लिए प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों यह सामान्य कार्यशाला के लिए सेकेंड ग्रेड का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा सोल्डरिंग फ्लक्स का एक कार्य है? ऑप्शन ए है कार्य टुकड़ों की सतह पर ऑक्साइड परत लगाना, ऑप्शन बी है कार्य टुकड़ों की सतह पर फास्फेट कोटिंग लगाना, ऑप्शन सी है कार्य टुकड़ों की सतह से फास्फेट कोटिंग हटाना या फिर ऑप्शन नंबर डी है कार्य टुकड़ों की सतह से ऑक्साइड परत को हटाना। तो जो क्वेश्चन नंबर इस फोर्टी सिक्स का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कार्य टुकड़ों की सतह से ऑक्साइड परत को हटाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, एल्यूमिनियम की तुलना में इस्पात का विशिष्ट गुण है। ऑप्शन ए है अधिक होता है, ऑप्शन बी है कम होता है, ऑप्शन सी है बराबर होता है या फिर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी है विशेष तत्व के भार के साथ बदलती रहती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, एक एंगुलर जॉब को फेस किया जाता है, इसके लिए इसे बांधा जाता है। ऑप्शन नंबर ए है थ्रीजा चौक में, ऑप्शन बी है कॉलेट चक में, ऑप्शन नंबर सी है सेंटर के मध्य में या फिर ऑप्शन नंबर डी है फेस प्लेट पर। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, face plate पर बांधा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेल्ट द्वारा प्रसारित पावर किसी एक किस पर निर्भर करती है? ऑप्शन नंबर ए है कसे पार्श्व यानी कि टाइट साइड और शिथिल पार्श्व यानी कि स्लैग साइड के तनाव का गुणनफल। ऑप्शन बी है टाइट साइड और शिथिल साइड मतलब स्लैग साइड के तनाव के योग का आधा। ऑप्शन नंबर सी है टाइट साइड या पार्श्व यानी शिथिल साइड के तनाव का योग, या फिर ऑप्शन नंबर डी है कसे पार्श्व या यानी टाइट साइड और स्लैक साइड के तनाव का अंतर। दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कसे पार्श्व यानी कि टाइट साइड और शिथिल पार्श्व यानी स्लैक साइड के तनाव का अंतर बेल्ट द्वारा प्रसारित पावर को पर निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और इस प्रैक्टिस सेट का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें और दोस्तों चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, वायर नोज का कोण प्रायः तीस डिग्री तथा सीट का सीट द्वारा तार को ढकने के लिए दूरी रखी जाती है। ऑप्शन नंबर ए है थ्री पॉइंट फाइव यानी कि तीन सौ एक बटा दो यानी कि diameter three point five diameter. Option B है two diameter, option number C है थ्री डायमीटर या फिर ऑप्शन नंबर डी है two point five diameter. Question number जो फिफ्टी का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा option number A three point five diameter. धन्यवाद दोस्तों।